80% टेक्नीशियन बनने के लिए कितना काम आना चाहिए? हमारे एक दोस्त ने पूछा है कि जैसा कि आप देख सकते हैं कि 80% टेक्नीशियन बनने के लिए कितना काम आना चाहिए। तो आज हम थोड़ा डीप में बात करने वाले हैं कि अगर फील्ड में काम करना चाहते हैं तो आपके पास कितना नॉलेज होना चाहिए। मैं उनके क्वेश्चन का भी आंसर दूंगा, साथ में जो मेरा ओपिनियन है उसे भी मैं शेयर करूंगा कि कितना काम आना चाहिए फील्ड में, तब आप फील्ड में जाइए काम करने के लिए, अकेले काम करने के लिए। फील्ड में यानी कि आप टेक्नीशियन के साथ में रहते हैं तो कितना काम सीख लें तब आप फील्ड में अकेले उतरें काम करने के लिए। तो चलिए हम बात करते हैं। उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। क्योंकि मैं हर एक क्वेश्चन का आंसर मैं देता हूं और हर एक जितने भी को वीडियो बनाने के लिए कहे जाते हैं मैं वो सब वीडियो बनाता हूँ। क्योंकि क्या है ना कि जितना अब मैं आप लोगों के लिए मैं यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया हूँ सिर्फ आप लोगों के लिए। जितना भी क्वेश्चन होगा मेरा काम है कि मैं वीडियो बनाना, क्योंकि आपकी वजह से मेरा भी फ़ायदा होता है और मेरे वजह से आपका भी फ़ायदा होता है। तो चलिए हम बात कर लेते हैं कि क्या-क्या काम आना चाहिए आपको, तब आप फील्ड में जाए काम करने के लिए अकेले बिना टेक्नीशियन के साथ में। और 80% आप टेक्नीशियन कब कब बन सकते हैं, कितना काम आना चाहिए। तो सबसे पहले Step-by-step मैं बताऊंगा कि आपको शुरुआत कहाँ से करना है, आप आपको कैसे कॉन्फिडेंस हो कि मुझे इतना काम आता है। सबसे पहला स्पेयर पार्ट, सबसे पहला है स्पेयर पार्ट। स्प्लिट एसी हो, विंडो एसी हो, या फिर डक्टेबल एसी हो, रेफ्रिजरेटर हो, या फिर विंडो टाइप कोई भी air conditioner हो, या फिर जो इन्वर्टर टाइप air conditioner हो, सारे स्पेयर पार्ट आपको याद रखने हैं। ये पहला है। पहला कि आपको सारे स्पेयर पार्ट याद रखने हैं कि कौन-कौन से स्पेयर पार्ट यूज किए जाते हैं air conditioner के अंदर। इससे ये होता है ना कि मैं एक्सप्लेन भी करता चलूँ साथ में, इससे ये होता है कि अगर कोई भी फॉल्ट कोई पूछ ले कि ये फॉल्ट है, जैसे डिस्कस हो रहा है दो चार लोगों में, तो ये प्रॉब्लम है, ये फॉल्ट आ रहा है, आउटडोर फैन मोटर नहीं चल रहा है, तो आउटडोर फैन मोटर क्यों नहीं चल रहा है, क्या-क्या रीज़न हो सकता है उसमें, है ना, ये पॉइंट वाली बात है। इसलिए स्पेयर पार्ट आपको याद रखने हैं कौन-कौन से स्पेयर पार्ट कहाँ पे लगे हुए हैं। जैसे कि बात हो गया कि आउटडोर फैन मोटर नहीं चल रहा है। अब यहाँ पर सोचने वाली बात है आउटडोर फैन मोटर को ड्राइव कौन करता है, इसको समझिए, है ना, इम्पोर्टेंट है काफ़ी।
आउटडोर air conditioner जो आउटडोर फैन मोटर है उसे ड्राइव कौन करता है? आउटडोर फैन मोटर को ड्राइव करने के लिए एक कैपेसिटर लगाया जाता है, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। पाँच यूएफ का, चार यूएफ का, तीन यूएफ का, ढाई यूएफ का, अलग अलग तरह के अलग अलग मान के कैपेसिटर होते हैं जो कि आउटडोर आउटडोर सिस्टम में लगा होता है, आउटडोर यूनिट में लगा होता है, जो कि आउटडोर फैन मोटर को ड्राइव करता है। ये हो गया। अगर आपको ये नहीं पता है कि आउटडोर फैन मोटर कहाँ पे लगा हुआ है, कैपेसिटर कहाँ पे लगा हुआ है आउटडोर का, तो आप कैसे फाइंड करेंगे? तो ये जानना आपके लिए ज़रूरी है कि आउटडोर जितने भी स्पेयर पार्ट लगे हुए हैं सबके नाम याद होने चाहिए। इसको चाहे पेपर में लिख करके आप उसको रट लें या फिर कैसे भी करके उसे याद करें, आपको याद रखना है कि कौन-कौन से स्पेयर पार्ट यूज किए जाते हैं एयर कंडीशनर सिस्टम में। जैसे कि स्प्लिट एसी के आउटडोर सिस्टम में क्या-क्या स्पेयर पार्ट लगा होता है, जैसे कि मैं यहाँ पे बताता भी चलूँ। एक आउटडोर फैन मोटर लगा होता है, हाँ, है ना, नोट करिए, दिमाग में बैठाइए जो मैं बता रहा हूँ। आउटडोर सिस्टम में, आउटडोर यूनिट में एक आउटडोर फैन मोटर लगा होता है, एक कंप्रेसर लगा होता है। किसी किसी एसी में दो कैपेसिटर लगे होते हैं और किसी किसी एसी में सिंगल कैपेसिटर लगा होता है, जिसमें तीन, तीन तरह की कैपेसिटी होती है फैन मोटर को रन करवाने के लिए और कंप्रेसर को रन करवाने के लिए, कंप्रेसर को स्टार्ट करवाने के लिए तीन टर्मिनल दे दिए होते हैं कैपेसिटर में। ऐसे कैपेसिटर सिर्फ एक ही कैपेसिटर लगा होता है, लेकिन कुछ एसी में दो कैपेसिटर लगे होते हैं। एक छोटा फैन मोटर के लिए अलग कैपेसिटर लगा होता है और एक कंप्रेसर के लिए अलग कैपेसिटर लगा होता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो दो तरह के कैपेसिटर लगे होते हैं। दूसरा हो गया, ये हो गया फैन मोटर, कंप्रेसर, कैपेसिटर और बाकी हो गया कंडेंसर। एक कंडेंसर लगा होता है। आउटडोर सिस्टम में इतने सारे स्पेयर पार्ट लगे होते हैं। कुछ स्पेशल टाइप air conditioner होते हैं, उसमें फोर वे रिवर्सिंग वाल्व लगा होता है, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। ये होता है फोर वे रिवर्सिंग वाल्व। और किसी किसी एसी में, सारे एसी में जो हॉट एंड कूल यूनिट होता है ना, उसमें फोर वे रिवर्सिंग वाल्व लगा होता है, चाहे वो विंडो एसी हो या फिर स्प्लिट एसी हो। अगर जो नॉर्मल एसी होता है, सिर्फ कूलिंग, कूलिंग के लिए जो air conditioner होता है ना, उसमें फोर वे रिवर्सिंग वाल्व नहीं लगा होता है। तो इतने सारे स्पेयर पार्ट आउटडोर सिस्टम में लगे होते हैं। उसी के साथ में इंडोर की बात कर लेते हैं। इंडोर में एक ब्लोअर मोटर लगा होता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। <clears throat> एक ब्लोअर मोटर लगा होता है और एक छोटा सा कैपेसिटर लगा होता है। कुछ एसी में पीसीबी के अंदर इंस्टॉल होता है, पीसीबी के अंदर इनबिल्ट कैपेसिटर लगा होता है। कुछ एसी में बाहर एक छोटा सा ढाई यूएफ का कैपेसिटर लगाया हो लगा होता है, डेढ़ यूएफ का, दो यूएफ का, ढाई यूएफ का कैपेसिटर इंडोर में लगा होता है, जो कि मोटर के ठीक नीचे लगा होता है।
ये इंडोर का ब्लोअर मोटर हो गया, एक कैपेसिटर हो गया, एक पीसीबी लगा होता है। हर एक इंडोर सिस्टम में एक पीसीबी लगा होता है। पूरे सिस्टम को वही पीसीबी मॉनिटर करता है और वही ऑपरेट करता है। पूरे सिस्टम को इंडोर से लेकर के आउटडोर को, आउटडोर को कंप्रेसर को कब रन करवाना है, कब बंद करवाना है, इंडोर ब्लोअर को कब रन करवाना है, कब बंद करवाना है, कब हाई मीडियम लो कब करना है, कब कंप्रेसर को स्टार्ट करना है, कब फैन मोटर, सिर्फ ब्लोअर मोटर को कब रन करना है, इस सारा ऑपरेटिंग जो होता है ना वो पीसीबी के मदद से होता है। तो हर एक स्प्लिट एसी में, विंडो एसी में पीसीबी लगा होता है। जो ओल्ड टाइप air conditioner है उसमें पीसीबी नहीं लगा होता है, तो जिसमें सिलेक्टर स्विच लगा होता है उसमें पीसीबी नहीं लगा होता है। बाकी जो रिमोट से वर्क करता है ना उसमें पीसीबी लगा होता है। तो ये पीसीबी लगा होता है इंडोर में, एक ब्लोअर लगा होता है, एक कूलिंग कॉइल लगा होता है, बाकी सब प्लास्टिक का बॉडी होता है। ये हो गया इंडोर और आउटडोर में जितने भी स्पेयर पार्ट लगे होते हैं। जैसे कि मैं एग्जांपल यहाँ पे देता हूँ, अगर कोई ये कह दे कि कूलिंग नहीं कर रहा है सिस्टम, कूलिंग नहीं कर रहा है, यानी कि ध्यान से समझिए, सिस्टम अगर कूलिंग नहीं कर रहा है मतलब या तो सिस्टम में गैस नहीं है या तो कंप्रेसर वर्क नहीं कर रहा है, यही दो चीज़ हो सकता है अगर सिस्टम कूलिंग नहीं कर रहा है तो। समझ में आया? अगर सिस्टम कूलिंग नहीं कर रहा तो दो ही हो सकता है प्रॉब्लम, एक तो या तो गैस नहीं है या तो कंप्रेसर रन नहीं कर रहा है, यानी कि रेफ्रिजरेंट का रन अगर हो रहा होता तो कूलिंग आता, रेफ्रिजरेंट का रन नहीं हो रहा है यानी कि कूलिंग नहीं आ रहा है, यानी कि कंप्रेसर नहीं चल रहा है जो कि पंप करता है रेफ्रिजरेंट को इंडोर में भेजता है, तो ये कंप्रेसर नहीं चल रहा है या तो गैस नहीं है। तो इसको चेक करने के लिए आपको कैसे पता चलेगा कि कंप्रेसर कहाँ पे है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि कंप्रेसर सिस्टम जो होता है, कंप्रेसर जो होता है ना वो आउटडोर सिस्टम में होता है। आउटडोर सिस्टम में होता है, अगर विंडो एसी है तो बीच में होता है, सेंटर में। अगर, अगर डक्टेबल एसी है तो वो भी आउटडोर में होता है। अगर रेफ्रिजरेटर है तो नीचे की साइड में, रेफ्रिजरेटर में नीचे की साइड में होता है। ये होता है कंप्रेसर की कंप्रेसर कहाँ पे लगा है। अब ये पता होना चाहिए कि कंप्रेसर को हम चेक कैसे करेंगे कि कंप्रेसर चल रहा है, गैस है कि नहीं है। तो उसके लिए जो उसमें सर्विस वाल्व लगा होता है, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं, दो सर्विस वाल्व लगे होते हैं, एक डिस्चार्ज लाइन का जिसे लिक्विड लाइन कहते हैं, एक होता है सक्शन लाइन, जहाँ से जो मोटा पाइप होता है वो सक्शन लाइन होता है, जो पतला पाइप होता है वो डिस्चार्ज लाइन लिक्विड लाइन होता है। तो जो मोटा पाइप होता है ना वहाँ पर लगा करके हम रेफ्रिजरेंट का प्रेशर चेक करते हैं कि रेफ्रिजरेंट है कि नहीं है। तो इसके लिए आपको दिमाग में बैठाना है कि फोर वे वो सॉरी जो सर्विस वाल्व है वो कहाँ पे लगा हुआ है। सर्विस वाल्व आउटडोर सिस्टम में लगा होता है, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। ये होता है सर्विस वाल्व।
अब वहाँ पर हम सक्शन लाइन में यानी कि मोटे वाले पाइप में हम गेज को कनेक्ट करते हैं। अब वहाँ पर देखते हैं कि कितना प्रेशर है। अगर सिस्टम रुका हुआ है, आर ट्वेंटी टू रेफ्रिजरेंट है, तो वहाँ पर डेढ़ सौ पी एस आई के ऊपर होना चाहिए। उससे कम है तो उसमें गैस कम होता है, लेकिन वहाँ पर फाइनल आप फाइंड नहीं कर सकते हैं, फाइनल आप वहाँ पर रिजल्ट नहीं पा सकते हैं कि हाँ गैस कम है अगर डेढ़ सौ पी एस आई है तो, क्योंकि डेढ़ सौ पी एस आई होने के बाद भी जब कंप्रेसर स्टार्ट होता है, जब सिस्टम रन कर रहा होता है, तो वहाँ पर बीस पी एस आई, दस पी एस आई आ जाता है। सक्शन प्रेशर मेन चीज़ होता है सक्शन प्रेशर। सक्शन प्रेशर कितना है ये आपको देखना है। तो अगर ये सिस्टम रन कर रहा है तो वहाँ पर आपको 60 पी एस आई का प्रेशर होना चाहिए, सक्शन प्रेशर। अगर 20 पी एस आई है, 10 पी एस आई है, तो समझ लीजिए गैस कम है, तो वहाँ पर गैस चार्ज करने की ज़रूरत है। तो आपके पास रेफ्रिजरेंट होना चाहिए कंफर्टेबल, जो उसमें सिस्टम में लग रहा हो वो रेफ्रिजरेंट आपको होना चाहिए, तो आप चार्ज कर सकते हैं उसमें। अब चार्ज कैसे करना है ये सब प्रैक्टिकल वीडियो बना रखा हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके उस वीडियो को देख लीजिए। जो मेन पॉइंट है ना, जो कह रहे हैं कि 80% काम सीखने के लिए आज जो जैसा कि 80% आपको काम मालूम है तो आप कैसे फील्ड में काम कर सकते हैं, ये सब है ना मैं यही बता रहा हूँ कि कितना काम आपको आना चाहिए तब आप 80% हो सकते हैं। ये सब जो मैं बता रहा हूँ ना, ये सब 80% में ही आता है। 80% यानी कि 20% और बाकी है फुल्ली टेक्नीशियन बनने के लिए आपको, तो 80% में यही सब आता है। आपको सारे स्पेयर पार्ट मालूम होने चाहिए और कौन सा फॉल्ट आता है, यानी कि कंप्रेसर आप आउटडोर में जाते हैं, आउटडोर अगर कूलिंग नहीं कर रहा है सिस्टम, तो ध्यान से समझिए, मैं थोड़ा इधर उधर करके बात कर रहा हूँ, लेकिन ध्यान से समझिए, जो मैं जितना भी बता रहा हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब मानिए कूलिंग नहीं कर रहा है, आउटडोर में आप जाते हैं चेक करने के लिए, अब वहाँ पर क्या क्या आप देखेंगे। इंडोर में तो आपने हाथ हाथ लगा करके देख लिया, हाँ एयर आ रहा है, इंडोर में कोई दिक्कत नहीं है, आउटपुट सप्लाई दे दिया है कंप्रेसर के लिए, कमांड जो कमांड लाइन है वो निकल चुका है आउटडोर के लिए। अब आउटडोर के पास जाएंगे तो आउटडोर में क्या क्या देखेंगे, आउटडोर में यही देखेंगे आउटडोर का फैन मोटर चल रहा है कि नहीं चल रहा है, या चल रहा है तो स्लो तो नहीं चल रहा है, या फिर चल रहा है, या फिर कंप्रेसर ही नहीं चल रहा है, फैन मोटर चल रहा है लेकिन कंप्रेसर नहीं चल रहा है, या फिर कंप्रेसर चल रहा है फैन मोटर नहीं चल रहा है। तो आउटडोर में यही दो चीज़ होता है कि कंप्रेसर रन कर रहा है कि नहीं रन कर रहा है। अगर रन कर रहा है तो सक्शन आ रहा है कि नहीं आ रहा है, अगर रन कर रहा है तो तुरंत फटाक से हम गेज लगाएंगे और देखेंगे कि उसमें प्रेशर कितना है। या फिर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कंप्रेसर 30 सेकंड, 20 सेकंड, 1 मिनट चल करके ट्रिप हो जाता है, तो उसका प्रॉब्लम जो अलग होता है। तो उसके लिए ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, काफ़ी डीप में प्रैक्टिकल वीडियो बना रखा हूँ कि कंप्रेसर ट्रिप क्यों होता है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके उस वीडियो को देख लें, या तो आई बटन में फ्लैश हो रहा होगा, वहाँ से क्लिक करके उस वीडियो को देख लें।
ये तो हो गया। आउटडोर में हमें चेक करना। अब देखिए कंप्रेसर अगर नहीं चल रहा है या फिर थोड़ी देर चला तो बंद हो गया, तो टॉप कवर को हटाएंगे, वहाँ पर देखेंगे कि कहीं कैपेसिटर हमारा वीक तो नहीं है। अगर थोड़ी देर चल करके बंद हो गया या फिर स्टार्ट ही नहीं हुआ, या फिर गो गो करके साउंड आ रहा है, स्टार्ट नहीं हो रहा है, अगर गो गो करके साउंड आ रहा है तो हंड्रेड परसेंट आपको कैपेसिटर चेंज करना है। और कंप्रेसर स्टार्ट हो गया, थोड़ी देर रन करके एम्पियर ज़्यादा लेकर के बंद हो गया, तो उसके लिए भी कैपेसिटर आपको रिप्लेस करके देख लेना है। अब कैपेसिटर की पहचान क्या होती है, ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, इस वीडियो में मैं लंबा नहीं करूँगा। सारे इंपॉर्टेंट वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे लिंक, वहाँ से क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं और सीख सकते हैं। तो ये सारे स्पेयर पार्ट अब मैं शॉर्टकट में बता देता हूँ कि आपको कितना नॉलेज होना चाहिए, तब आप अस्सी परसेंट टेक्नीशियन कहलाएंगे। आपको गैस चार्जिंग आपको मालूम होनी चाहिए, सारे स्पेयर पार्ट आपको मालूम होने चाहिए, कौन सा स्पेयर पार्ट कहाँ पे लगा हुआ है। आपको ब्रेजिंग मालूम होना चाहिए कि सक्शन लाइन, डिस्चार्ज लाइन, कोई भी मतलब कॉपर पाइप की ब्रेजिंग कैसे करते हैं, ये ये मालूम होना ये सब ना, ये सब बेसिक है जो 80 परसेंट में आता है, ये सब बेसिक है। एडवांस में क्या होता है, एडवांस में मैं अलग से बताऊं, बना वीडियो बनाऊंगा कि एडवांस क्या होता है, जो 100 परसेंट से भी ऊपर होता है वो एडवांस होता है। तो आपको गैस चार्जिंग मालूम होनी चाहिए, सारे स्पेयर पार्ट मालूम होना चाहिए, कौन कौन सा स्पेयर पार्ट कहाँ पे लगा हुआ है। आउटडोर का फैन मोटर नहीं चल रहा है तो क्यों नहीं चल रहा है, उसे फाइंड करने के लिए एक कैपेसिटर लगा होता है, उसे रिप्लेस करके देखेंगे। या फिर उसकी बेयरिंग जाम होती है तो उसको भी आपको साउंड देखेंगे कि चर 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 करके साउंड आता है तो समझ लेंगे बेयरिंग इसकी जाम है, थोड़ी देर का फैन मोटर चल करके बंद हो रहा है। कंप्रेसर थोड़ी देर चल करके बंद हो रहा है तो उसके लिए भी कैपेसिटर को टारगेट करेंगे, या फिर टर्मिनल को खोल करके देखेंगे कहीं टर्मिनल जला तो नहीं है। ये सब होता है। इंडोर में कौन से स्पेयर पार्ट कहाँ पे लगे हुए हैं, विंडो एसी में कौन सा स्पेयर पार्ट कहाँ पे लगा हुआ है, ये सब आपको मालूम होना चाहिए। और मेन सबसे फर्स्ट आपको सीएसआर मालूम होना चाहिए। सीएसआर को फाइंड कैसे करते हैं, है ना, कंप्रेसर को चेक कैसे करते हैं, ये 80 परसेंट में ही आता है कि आपको कंप्रेसर चेक करना मालूम होना चाहिए कि कंप्रेसर अगर सही है या फिर ख़राब है, कंप्रेसर की रीडिंग कैसे चेक करते हैं, कंप्रेसर की टर्मिनल कैसे चेक करते हैं, सीएसआर कैसे निकालते हैं, ये सब आपको मालूम होना चाहिए। तो मैं वीडियो काफ़ी लंबा नहीं करना चाहता हूँ। अगर कोई भी बेझिझक आप मुझसे पूछ सकते हैं, अगर कोई भी क्वेश्चन रह जाता है, कुछ शायद मैं मिस कर गया हूँ, इसमें नहीं बता पाया हूँ, तो बेझिझक आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसको रिप्लाई जल्द से जल्द देने की कोशिश करूँगा। तो ये छोटा सा वीडियो था, छोटी सी जानकारी थी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। लास्ट में बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। तो आज के लिए बस इतना ही था, अगली वीडियो में फिर जल्दी मिलते हैं नया टॉपिक के साथ।